आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे Bronchial Asthma के बारे में कि Bronchial Asthma क्या है और PHARMACOLOGY में कौन कौन सी ऐसी ड्रग्स हैं जो कि Bronchial Asthma को ट्रीट करने में यूज की जाती हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे कि Bronchial Asthma जो है इसके कॉजेज क्या हैं। अगर कॉजेज की अगर अपन बात करें तो ध्यान रखिए कि हमारा जो रेस्पिरेटरी पाथवे है, अगर उसमें एयर फ्लो जो हो रहा है, अगर वो क्या हो जाए, ऑल्टर हो जाए, उसमें किसी तरह का इम्पेयरमेंट अगर अपन को देखने को मिलता है तो ध्यान रखिए कि क्या हो सकता है भाई हमारे पास यहाँ पर इम्पेयरमेंट ऑफ एयर फ्लो। अगर इम्पेयरमेंट ऑफ एयर फ्लो अगर होता है तो Bronchial Asthma हो सकता है। अब ये इम्पेयरमेंट क्यों हुआ है भाई, तो इसका जो रीज़न है वो ये है कि अगर हमारे जो ब्रोंकियल स्मूथ मसल्स हैं, यानी कि वो मसल जो कि हमारे जो ब्रोंकियल एरिया के अंदर प्रेजेंट है, जो कि स्मूथ होती है नेचर में, अगर उनमें किसी तरह का कॉन्ट्रैक्शन होता है, यानी कि ब्रोंकोस्पाज्म अगर होता है, तो उसकी वजह से क्या हो सकता है, एयर फ्लो इम्पेयर हो सकता है। पहला रीज़न हो गया ये। सेकंड रीज़न हम लोग बोल सकते हैं कि अगर म्यूकोसल इडिमा अगर हमें देखने को मिले तो उसकी वजह से भी क्या हो सकता है भाई, Bronchial Asthma हो सकता है। और जो ये म्यूकोसल इडिमा होगा ये क्यों होता है भाई, due to swelling of bronchial mucosa, जो कि हमारा जो ब्रोंकियल एरिया है रेस्पिरेटरी पाथवे के अंदर, तो वहाँ पर म्यूकोसल सेल्स होती हैं जो कि म्यूकोस म्यूकस जो है उसका क्या करती हैं, सिक्रीशन करती हैं। तो अगर उनका ज़्यादा सिक्रीशन हो गया वहाँ पर तो क्या हो सकता है भाई, हमें Bronchial Asthma हो सकता है। तो ये भी एयरवे को क्या करेंगे, ऑब्स्ट्रक्ट करेंगे। और जो थर्ड यहाँ पर जो रीज़न है Bronchial Asthma का वो ये है कि जो ब्रोंकियल म्यूकस है अगर उसका सिक्रीशन क्या हो जाए, इंक्रीज अगर हो जाए, तो उस कंडीशन में भी क्या हो सकता है, Bronchial Asthma हो सकता है। अभी म्यूकस का सिक्रेशन किस वजह से होगा, या तो उस पर्टिकुलर साइट पर इन्फ्लामेशन हो जाए। अब इन्फ्लामेशन किस वजह से होगा, वहाँ पर किसी तरह के इन्फेक्शन होने की वजह से। और दूसरा हो सकता है कि हमारा जो एयरवे है वहाँ पर किसी तरह की हाइपर रेस्पॉन्सिवनेस हमें देखने को मिले, ठीक है, किसी तरह का इरिटेशन हो वहाँ पर, तो उस कंडीशन में भी ब्रोंकियल म्यूकस का सिक्रेशन बढ़ सकता है। तो ये तीन पर्टिकुलर रीजन मैंने बताया आपको जो कि Bronchial Asthma कोज करेंगे। अब हम बात करेंगे ऐसे कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कि रेस्पॉन्सिबल होते हैं अस्थमेटिक अटैक के लिए। तो Asthma का जो एपिसोड आता है वो क्यों आता है, इसके हमारे पास में तीन रीज़न है। नंबर वन है एलर्जी, सेकंड है इन्फेक्शन, और थर्ड है हमारे पास में साइकोलॉजिकल फैक्टर। ठीक है, अगर मान लो कि हम लोग किसी डस्ट एरिया के अंदर है जहाँ पर डस्ट उड़ रहा है, ठीक है, तो वो क्या कर सकते हैं, एक इरिटेंट की तरह रिएक्ट करेंगे, और जब वो रिएक्ट करेंगे तो एलर्जी होगी, तो उस वजह से क्या हो सकता है, अस्थमेटिक अटैक आ सकता है। ठीक है, अब हम बात करेंगे यहाँ पे कि जो एयरवे का यहाँ पर ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है अस्थमा के अंदर, तो वो किस वजह से हो रहा है, तो उसका मेन जो रीज़न है वो क्या है। तो यहाँ पर आप ध्यान रखिए कि इसका जो मेन रीज़न है वो ये है कि हमारा जो लंग्स है, हमारे लंग्स के अंदर क्या मिलती है, मास्ट सेल्स होती हैं। और ये मास्ट सेल्स जो है इनके अंदर कुछ ग्रेन्यूल के फॉर्म में कुछ मीडिएटर्स होते हैं। तो मास्ट सेल के अंदर जो ग्रेन्यूल्स थे, जब वो उनको रिलीज करेगा उन मीडिएटर्स को, तो उस वजह से क्या होता है भाई, एयरवे का ऑब्स्ट्रक्शन होता है किसमें, अस्थमा के अंदर। अब हम बात करेंगे, जैसे मान लो कि ये हमारे पास में एक मास्ट सेल है और इस मास्ट सेल के अंदर हमें क्या मिलेंगे भाई, डिफरेंट डिफरेंट काइंड के क्या मिलते हैं, इस तरह से हमें ग्रेन्यूल्स मिलेंगे, ठीक है। अब ये ग्रेन्यूल्स जो है ये एक्चुअल में क्या है, मीडिएटर्स हैं। अब ये मीडिएटर्स कौन कौन से होंगे भाई, तो यहाँ पर हमारे पास में कुछ मीडिएटर्स हैं, कौन कौन से हैं भाई, देखिए हिस्टामिन, सेरोटोनिन जिसका दूसरा नाम है five H T, five hydroxy tryptamine, prostaglandins, leukotrienes, leukotrienes भी अलग अलग टाइप के हैं, L T C four, L T D four, L T E four, ठीक है, प्रोटीएजेज और platelet activating factor P A F, ये सभी के सभी क्या हैं भाई, ये मीडिएटर्स हैं जो कि मास्ट सेल में प्रेजेंट होते हैं। तो जब ये मास्ट सेल डीग्रेनुलेट होगा, ये मास्ट सेल जो है जब ये डीग्रेनुलेट होगा, जब ये टूटता है, तो जितने भी फैक्टर्स जो इसके अंदर क्या थे प्रेजेंट थे, वो सब के सब क्या हो जाएंगे, बाहर रिलीज हो जाएंगे। और जब ये रिलीज होते हैं तो आगे जाकर के ये अस्थमा के अंदर क्या कर सकते हैं, ये अस्थमेटिक अटैक ला सकते हैं। और दूसरे भी अदर इनके रीजन्स हैं, जैसे हाइपर सेंसिटिविटी हो सकती है, ठीक है, हमारे स्किन पर रैशेज हो सकते हैं, ठीक है, डर्मेटाइटिस हो सकता है, वो सभी रीजन जो है वो क्या होंगे, ये मीडिएटर्स होंगे। अब हम बात करेंगे कि अस्थमा जो है इसके टाइप्स कौन कौन से हैं। तो जनरली अपन बात करेंगे यहाँ पर हमारे पास में तीन तरह के अस्थमा है। नंबर वन है हमारे पास में यहाँ पर अक्यूट अस्थमा। अक्यूट अस्थमा में क्या होगा भाई, तो यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर हमें एक्सपायरेटरी वीजिंग होगी, यानी कि जब अपन सांस को बाहर क्या करते हैं, एक्सपेल करते हैं, बाहर छोड़ते हैं, तो उस दौरान हमें डिस्निया फील हो सकता है। तो डिस्निया के साथ हमें एक्सपायरेटरी वीजिंग होगी और जब इसके एपिसोड्स होते हैं तब हम लोग उसको नाम देंगे अक्यूट अस्थमा। ओके, सेकेंडली अगर अपन बात करें क्रॉनिक अस्थमा, तो क्रॉनिक अस्थमा में क्या होगा कि यहाँ पर हमें क्या दो तीन चीज़ें देखने को मिलेंगी। नंबर वन, एक तो हमें जब भी अपन एक्सर्शन करेंगे, ठीक है, तो हमें कंटिन्यूसली वीजिंग होगी और ब्रेथलेसनेस रहेगी। ब्रेथलेसनेस का मतलब होगा कि हमें सांस लेने में डिफ़िकल्टी होगी, हो सकता है कि हमारा जो ब्रीदिंग है वो क्या हो जाए, एबसेंट भी हो जाए, ठीक है। इसके अलावा रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो सकते हैं, रिकरेंट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, इनकी बार बार आपको क्या हो रहा है, रेस्पिरेटरी ट्रैक में इन्फेक्शन हो रहा है, ठीक है। और ये कब हो सकता है भाई, जब कफ और म्यूकोइड स्पुटम हो, यानी कि कफ और स्पुटम हो और उनके साथ साथ में हमारे रेस्पिरेटरी एरिया के अंदर बार बार क्या हो रहा है, इन्फेक्शन हो रहा है, तो हमें क्रॉनिक अस्थमा होगा और ये लंबे समय तक चलता है। इसके अलावा जो थर्ड टाइप का जो अस्थमा है वो है स्टेटस अस्थमेटिकस, जिसका दूसरा नाम है अक्यूट सीवियर अस्थमा। ये एक इमरजेंसी कंडीशन होती है और इसमें हम लोग बोल सकते हैं कि अगर लंबे समय तक क्या होता है भाई, सीवियर इंट्रैक्टेबल वीजिंग अगर अगर होती है तो उसकी वजह से क्या होगा, स्टेटस अस्थमेटिकस होगा। और इसका जो ड्यूरेशन ऑफ एक्शन होता है, जो टाइम ड्यूरेशन होगा वो भी क्या होगा भाई, लॉन्गर होगा। ये हो गया हमारा अस्थमा के बारे में कि अस्थमा है क्या, इसके रीज़न क्या है। अब PHARMACOLOGY के पर्पज़ से अगर अपन बात करें तो हम बात करेंगे यहाँ पे एंटी अस्थमेटिक ड्रग्स के बारे में कि कौन कौन सी ऐसी ड्रग्स हैं जो कि अस्थमा में काम आती हैं। तो नंबर वन अगर अपन बात करें तो अभी अपन ने बार बार बोला है कि हमारा रेस्पिरेटरी जो पैसेज है वो क्या होता है, यहाँ पर ऑब्स्ट्रक्ट होता है, नैरो हो जाता है, तो हमें सांस लेने में क्या होती है, प्रॉब्लम होती है। तो जो ब्रोंकियल स्मूथ मसल्स थी जिनके अंदर कॉन्ट्रैक्शन हुआ है, ब्रोंकोस्पाज्म हुआ है, तो नंबर वन हमारा काम यही रहेगा कि हम क्या करें, उनको डायलेट करें। तो सबसे पहले अपन जो ड्रग यूज करते हैं वो है यहाँ पर ब्रोंको डायलेटर्स। देखो नाम में ही है ब्रोंको डायलेटर, यानी कि ये ब्रोंकियल मसल्स जो हैं जिनमें कॉन्स्ट्रक्शन हो रखा है, ये उनको क्या करेंगे, डायलेट करेंगे, जिससे कि हमारा रेस्पिरेटरी पाथवे क्या हो जाए भाई, और ज़्यादा वाइडर हो। जो ब्रोंको डायलेटर ड्रग है इनके अंदर हम लोग तीन तरह की ड्रग्स की बात करते हैं। तीन तरह की ड्रग्स आती है इसमें जो कि ब्रोंको डायलेटर की तरह रिएक्ट करती हैं। एक तो आते हैं इसके अंदर सिंपैथोमाइमेटिक्स, दूसरे होंगे मेथिल जेंथिन और एक होंगे एंटीकोलिनर्जिक। तो तीन तरह के आते हैं इसमें ब्रोंको डायलेटर। तो सबसे पहला ब्रोंको डायलेटर है हमारे पास में सिंपैथोमाइमेटिक। ये जो सिंपैथोमाइमेटिक जो ब्रोंको डायलेटर है ये भी आगे जाकर के कितने टाइप के होंगे, टू टाइप्स के। नंबर वन है हमारे पास में सेलेक्टिव बीटा टू एड्रेनर्जिक एगोनिस्ट, जिसको अपन शॉर्ट फॉर्म में बोल सकते हैं सेलेक्टिव बीटा टू एगोनिस्ट। और सेकंड हमारे पास में है यहाँ पर कौन सा, नॉन सेलेक्टिव। ठीक है, तो दो तरह के हमारे पास में यहाँ पर सिंपैथोमाइमेटिक ब्रोंकोडायलेटर है। अगर इनके ड्रग्स की बात करें तो ध्यान रखिएगा, नॉन सेलेक्टिव में तो एक ही ड्रग ध्यान रखनी है आपको, एड्रेनालिन। जबकि अगर बात करें अपन लोग सेलेक्टिव बीटा टू एगोनिस्ट के अंदर, तो यहाँ पर हमारे पास में दो ड्रग्स होंगी, एक होंगी शॉर्ट एक्टिंग और दूसरा है हमारे पास में long acting. Okay, short acting drug कौन कौन सी होंगी, तो यहाँ पर दो ड्रग याद रखनी है आपको, साल्ब्यूटामोल और टर्ब्यूटालिन। ठीक है, साल्ब्यूटामोल एंड टर्ब्यूटालिन। अब आप इन साल्ब्यूटामोल और टर्ब्यूटालिन को याद कैसे रखोगे कि ये शॉर्ट एक्टिंग है, तो आपको लिखना है short, S H O R T. तो शॉर्ट में जो स्टार्टिंग का एस ले लो और लास्ट का टी, एस से हो जाएगा हमारे पास में साल्ब्यूटामोल और टी से हो जाएगा यहाँ पर टर्ब्यूटालिन। तो ये दोनों के दोनों क्या होंगे भाई, शॉर्ट एक्टिंग होंगे। अगर लॉन्ग एक्टिंग की अगर अपन बात करें तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, आपको बी एस एफ से ये याद रख लेना है, ठीक है। बी से यहाँ पर आपको याद रखना है यहाँ पर बैम्बूटेरोल, एस से आपको यहाँ पर याद रखना है क्या, साल्मेटेरोल, और एफ से यहाँ पर याद रखना आपको यहाँ पर फॉर्मोटेरोल। तो तीन तरह के हमारे पास में लॉन्ग एक्टिंग ड्रग हो गए, बैम्बूटेरोल, साल्मीटेरोल एंड फॉर्मोटेरोल, ठीक है। ये पढ़ने के बाद अपन नेक्स्ट इसमें बात करेंगे सेकंड जो ब्रोंकोडायलेटर है वो है हमारे पास में मैथिल जेंथिन। याद रखिए हमने ब्रोंकोडायलेटर बोले थे तीन तरह के हैं। पहला हमने पढ़ लिया सिंपैथोमाइमेटिक, दूसरा हमारे पास में है कौन सा, मैथिल जेंथिन। ये मैथिल जेंथिन है, इनको आप याद रख सकते हो किससे, ईट से, ई ए टी। ई से आपको याद रखना है etofylline, A for aminophylline and T for theophylline. तो ये तीन तरह के हमारे पास में मैथिल जेंथिन हो गए, ठीक है। मैथिल जेंथिन के बाद जो थर्ड हमारे पास में जो ब्रोंकोडायलेटर्स होंगे वो होंगे हमारे पास में एंटीकोलिनर्जिक, ठीक है। और एंटीकोलिनर्जिक हमारे पास में दो ही हैं, इनको आप याद रखना किससे, टाई से। जैसे अपन गले में टाई बांधते हैं ना तो वैसे, तो टी फोर याद रखना है आपको टियोट्रोपियम ब्रोमाइड, एंड I से आपको यहाँ पर याद रखना है इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड, ठीक है। तो ये हमारे पास में तीन क्या हो गए भाई ब्रोंकोडायलेटर, कौन कौन से, सिंपैथोमाइमेटिक, मैथिल जेंथिन और एंटीकोलिनर्जिक, ठीक है। तो यहाँ पर आप ध्यान रख सकते हो कि हमारे पास में तीन क्या है भाई यहाँ पर ब्रोंकोडायलेटर हैं, ठीक है। तो आप इसको याद रख लेना। जैसे अपन सैमसंग को लिखते हैं ना एस ए एम, सैमसंग, ठीक है, तो एस से याद रख लेना आप यहाँ पर सिंपैथोमाइमेटिक, ठीक है, A for anticholinergic and M से आपको यहाँ पर याद रखना है मैथिल जेंथिन, ओके। तो ब्रोंकोडायलेटर के बाद अगला जो हमारे पास में जो एंटी एस्थमेटिक ड्रग है वो है हमारे पास यहाँ पर ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर एंटागोनिस्ट, ठीक है, कि जो ल्यूकोट्राइन के जो रिसेप्टर हैं उनके लिए एंटागोनिस्टिक ड्रग्स कौन कौन सी हैं। तो यहाँ पर हमारे पास में तीन ड्रग है, मोंटेल्यूकास्ट, जाफिरल्यूकास्ट एंड जाइल्यूटोन। तो तीन हमारे पास में ड्रग हो गए यहाँ पर, कौन कौन से, मोंटेल्यूकास्ट, जाफिरल्यूकास्ट एंड जाइल्यूटोन, ठीक है। तो ये अपन को यहाँ पर ध्यान रखना, ठीक है। अब इनको कैसे याद रखोगे भाई, तो यहाँ पर आप हिंदी में इनको याद रख लेना कि ले मज़ा, ठीक है। तो ले से तो आप यहाँ पर ए, क्या याद रखोगे भाई, ले से याद रखना आपको यहाँ पर ल्यूकोट्राइन हो गया, ठीक है। और मज़ा से, मज़ा में याद रखना, मज़ा में ऐसे एम ए जेड ए, मज़ा, एम फोर याद रखना आपको यहाँ पर मोंटेल्यूकास्ट, और जेड से आपको यहाँ पर याद रख लेना है क्या, जा से जाफिरल्यूकास्ट और जाइल्यूटोन, ठीक है। तो ये दो हमारे पास में जाइल्यूटोन और जाफिरल्यूकास्ट हो गए, एक हमारे पास में मोंटेल्यूकास्ट, ओके।
ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर एंटागोनिस्ट के बाद जो थर्ड हमारे पास जो ड्रग है वो है मास्ट सेल स्टेबलाइजर। स्टार्टिंग में जब अपन ने बोला था कि अस्थमेटिक अटैक जो आता है उसका एक रीज़न ये भी है कि मास्ट सेल जो है वो जब अपने मीडिएटर्स रिलीज करती हैं तो उसकी वजह से भी क्या होता है, अस्थमेटिक अटैक आते हैं। अगर हम लोग उन मास्ट सेल को स्टेबलाइज कर दें कि वो भाई टूटे ही ना, उनका ब्रेकडाउन ही नहीं हो, ठीक है, उनका डिग्रेनुलेशन ही ना हो, तो ये भी हमें अस्थमा जो है उसके अंदर बचा सकता है उसके अटैक आने से। तो यहाँ पर हमारे पास में दो ड्रग है, सोडियम क्रोमोग्लाइसेट और कीटोटिफेन, ठीक है। तो यहाँ पर ये याद रखना, सोडियम क्रोमोग्लाइसेट और दूसरा है हमारे पास यहाँ पर कीटोटिफेन, ठीक है। तो जैसे अभी आजकल अपन लोग मास्क का बहुत ज़्यादा यूज कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप याद रख लेना mask, M A S K, mask, ठीक है। यहाँ पर आपको एम ए, एम ए से तो आपको यहाँ पर याद रखना है मास्ट सेल स्टेबलाइजर, एस से आपको याद रख लेना है यहाँ पर सोडियम क्रोमोग्लाइसेट, और के से आपको यहाँ पर याद रख लेना है क्या, कीटोटिफेन, ठीक है। तो मास्क से ध्यान रखना। तो मास्क क्या करता है, प्रिवेंट करता है। तो अगर अपन ने मास्ट सेल स्टेबलाइजर को क्या कर दिया, मास्क कर दिया, यानी कि उनको रोक दिया डिग्रेनुलेट होने से, तो हम लोग अस्थमा के अटैक को रोक सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हमारे पास में फोर्थ जो ड्रग है जो कि एंटी अस्थमेटिक है वो है ग्लूकोकोर्टिकोइड्स। ग्लूकोकोर्टिकोइड्स आपको पता है ये स्टेरॉइड्स हैं, और ये दो तरह के हमारे पास में होते हैं, एक होते हैं इनहेल्ड और दूसरे हैं हमारे पास में सिस्टेमिक, ठीक है। दो तरह के हैं हमारे पास, इनहेल्ड और सिस्टमिक। इनहेल्ड मतलब इसको हम लोग इनहेल कर रहे हैं, ठीक है। अब ये जो इनहेल्ड है आपको इनको याद रखना है किससे, बी एफ से, या फिर फेसबुक से याद रख सकते हो। तो जैसे भी आपको सूटेबल हो आप बी एफ से भी याद रख सकते हो, बॉयफ्रेंड, या फिर फेसबुक से भी आप इनको याद रख सकते हो, ठीक है। कैसे याद रख लेना है यहाँ पे, बी से याद रखना आपको यहाँ पर बैक्लोमेथासोन और बुडिसोनाइड, ठीक है, बैक्लोमेथासोन एंड बुडिसोनाइड। और एफ से आपको यहाँ पर याद रखना है फ्लूटिकासोन, ठीक है। तो इस तरह से आप याद रख लेना। इनहेल्ड हमारे पास में तीन है, बैक्लोमेथासोन, बुडिसोनाइड एंड फ्लूटिकासोन। अगर हम लोग सिस्टेमिक की बात करें तो सिस्टेमिक के अंदर हमारे पास में क्या है भाई, तीन ड्रग है, प्रेडनिसोलोन, मेथिल प्रेडनिसोलोन और हाइड्रोकॉर्टिसोन। तो ये हमारे पास में तीन तरह की क्या है भाई, सिस्टमिक ड्रग्स है हमारे पास, ठीक है। ध्यान रखना, प्रेडनिसोलोन, मेथिल प्रेडनिसोलोन एंड हाइड्रोकॉर्टिसोन, ठीक है। अब इसको कैसे याद रखोगे भाई आप लोग, तो इसको आप याद रख लेना भाई कि एच एम एस पी, इसको आप ध्यान रखना, H M S P, H M यानी कि हमारे, एस पी, ठीक है, हमारे एस पी, ठीक है। कैसे याद ध्यान रखना है भाई इनको, एच से आपको यहाँ पर याद रखना है hydrocortisone, M for methyl prednisolone, S से आपको याद रखना है यहाँ पर कि ये सिस्टेमिक ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स हैं, और पी से आपको यहाँ पर याद रखना है ना कि ये क्या है, प्रेडनिसोलोन, तो हमारे एस पी, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है यहाँ पे। तो ये हो गया हमारे पास में ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। ग्लूकोकॉर्टिकॉइड के बाद में जो लास्ट हमारे पास में जो ड्रग्स है, जो कि क्या है भाई हमारे पास में एंटी अस्थमेटिक है, वो है anti IgE monoclonal antibody. जहाँ जहाँ पर भी एलर्जी होती है तो आपको ये पता होगा कि जहाँ जहाँ एलर्जी होगी वहाँ पर क्या मिलेगा हमें, आईजीई एंटीबॉडी हमें मिलती है वहाँ पे। तो अगर एलर्जी के रिएक्शन को रोक दिया जाए तो एक तरह से ये एक तरह से हमने क्या किया कि हमारे इम्यून सिस्टम को क्या किया, थोड़ा सा वीक किया है। तो आईजीई एंटीबॉडी जो है मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, अगर इसके एंटी अगर कोई ड्रग हो तो उसका यूज अगर करें तो, तो वो ड्रग है हमारे पास यहाँ पर कौन सी, ओमेलिजुमैब, ओमलिजुमैब, ठीक है। तो यहाँ पर याद रख लेना कि ओमलिजुमैब जो है वो क्या है, एंटी आईजीई मोनोक्लोनल एंटीबॉडी है, ठीक है। और यहाँ पर आप ध्यान रख सकते हो एम फोर यहाँ पर देखो मोनोक्लोनल, और ए बी से आप याद रख सकते हो एंटीबॉडी, तो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, ठीक है। तो ये, ये हमारे पास में हो गए एंटी अस्थमेटिक ड्रग्स जो कि यूज होते हैं Bronchial Asthma के बारे में। Okay, thank you.